एग्जैक्टली एक साल पहले 25 दिसंबर 2020 को Pakistan की सबसे नई airline AirSial ने अपने ऑपरेशन स्टार्ट किए थे। इस पिछले साल मैंने इस airline को तीन दफ़ा फ़्लाई किया है तो मैंने सोचा I am in a very good position to make a one year review of this airline. इस रिव्यू में हम डिस्कस करेंगे कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो इस airline ने अच्छी की, कौन सी चीज़ों पे ये अभी भी इम्प्रूव कर सकते हैं और जो सबसे बड़ा फीचर इन्होंने एक साल के ऑपरेशन कंप्लीट करके अनलॉक किया है वो है INTERNATIONAL डेस्टिनेशंस। और इस वीडियो में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि कौन से वो दो जहाज़ हैं जो AirSial को अपनी फ़्लीट में शामिल करने चाहिए मेरी ओपिनियन में, ताकि वो नेशनल एविएशन पॉलिसी के मुताबिक INTERNATIONAL डेस्टिनेशंस में फ़्लाई कर सकें। और इस वीडियो के आखिर में मैं कुछ वैसे अपना तजज़िया दूंगा कि where do I see the aviation industry of Pakistan going और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो सारी airline Pakistan की इम्प्लीमेंट कर सकती हैं ताकि उनका बिज़नेस मॉडल थोड़ा और स्ट्रॉन्ग हो सके। तो let's start the review. तकरीबन एक साल पहले मैंने डिसाइड किया कि मुझे airline रिव्यूज़ करने चाहिए, क्योंकि मेरा काफ़ी कराची से इस्लामाबाद आना जाना हो रहा था इस साल। तो मैंने सोचा कि let's start with AirSial क्योंकि ये सबसे नई airline है। तो जब ये मैंने आइडिया अपनी फैमिली के साथ शेयर किया तो वो बहुत ज़्यादा डर गए। ये जनवरी की बात है, उस वक़्त इस airline को सिर्फ़ एक महीना हुआ था। तो वो डर गए, उन्होंने कहा कि ये तो बिल्कुल भी सेफ़ नहीं है, बिल्कुल नई airline है, अभी देख लो क्या होता है। तो जब इस तरह का रिएक्शन आया तो मुझे ये एहसास हुआ कि हमें एविएशन इंडस्ट्री के बारे में Pakistan में अवेयरनेस फैलानी चाहिए, क्योंकि I think a lot of people don't know the dynamics of this industry. अब क्योंकि मुझे जहाज़ों का बहुत शौक़ था और कमर्शियल एविएशन ख़ास तौर पे मुझे बहुत ज़्यादा फैसिनेट करती है और मेरा एक फ्रीक्वेंट फ़्लायर एक्सपीरियंस भी था, तकरीबन 25 एयरलाइंस मैंने दुनिया भर में फ़्लाई की हैं। तो मैंने अपना फ़िल्म मेकिंग एक्सपीरियंस और ये जो मेरी शौक़ था जहाज़ों का, उन दोनों को कंबाइन किया और I started doing airline reviews this year और उस पर आप लोगों का बहुत ज़बरदस्त रिस्पॉन्स आया है, तो I want to thank you for that. और इस वजह से मैं ये वीडियो भी बना रहा हूँ, उसने मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट भी किया है। तो I want to go back to the first review जो AirSial का था, जो मैंने जनवरी में फ़्लाई किया था। तो एज अ क्रिटिकल व्यूअर जो मैंने उस airline में देखा वॉज़ वेरी प्रॉमिसिंग। कुछ चीज़ें, कुछ गैप्स थे थोड़े बहुत, क्योंकि बिल्कुल नई airline थी, एक महीने पुरानी थी, तो I was a bit lenient on it, but मुझे जो चीज़ें नज़र आई थी it had all the ingredients for success. तो जो पहला रिव्यू था वो आ, अच्छा रहा। उसमें फिर मैंने इसको सेकंड टाइम भी फ़्लाई किया। तो जून 2021 में मैंने AirSial को फिर से फ़्लाई किया और इस बार मैं देखना चाह रहा था कि AirSial का जो डायरेक्शन है वो ऊपर की तरफ जा रहा है या नीचे की तरफ जा रहा है। वो जो छोटे मोटे हिकअप्स थे जो मैंने पिछली बार छोड़ दिए थे क्योंकि बिल्कुल नई airline थी और it's understandably काफ़ी मुश्किल होता है एक ऐसे बड़े ऑपरेशन को स्टार्ट करना। तो जो मैंने लीनियंस लीनियंसी दिखाई थी इस बार, जो छः महीने बाद का मेरा रिव्यू था, Instagram पे मैंने डाला था अपने, उसमें मैंने उन सब चीज़ों को देखा, नोट किया और इस बार भी जो मैंने फ़्लाई किया था वो A P B O A उनका जहाज़ है। इनके तीन जहाज़ हैं और उनके क्या कोड्स हैं, उनकी क्या हिस्ट्री है, ये मैं ऑलरेडी AirSial के अपने फुल रिव्यू में शेयर कर चुका हूँ। तो you can watch that review as well for context. तो एक तरह से जो तीनों दफ़ा मैंने फ़्लाई किया है वो A P B O A था। तो एक तरह से जो वेरिएबल था वो कंट्रोल था and I could I can actually review कि एयरक्राफ्ट क्लीनलीनेस क्या थी, एयरक्राफ्ट की डेग्रेडेशन तो नहीं हुई भी। तो इस सब ये सब चीज़ें मैं इस फुल वीडियो में शेयर करूँगा आपके साथ। मेरा AirSial का मिड टर्म रिव्यू मेरी इंस्टाग्राम हाईलाइट्स पर अवेलेबल है, तो you can check it out on my Instagram profile. मगर टू समराइज़, मैंने जो देखा मिड टर्म रिव्यू में वो यही था कि it's an improved airline. जो थोड़े बहुत चीज़ें मैंने पॉइंट आउट की थी वो इम्प्रूव मुझे नज़र आई, जिस तरह के बाथरूम में या लेवेट्री में जो बार सोप था वो रिप्लेस हो चुका था विद हैंड वॉश। फिर मैंने देखा कि उन्होंने कमेंट कार्ड्स दिए थे सारे पैसेंजर्स को, जो मेरे लिए फ़र्स्ट टाइम था इन Pakistani aviation sector. मगर बहुत सारे लोगों ने मेरी स्टोरीज़ पे रिस्पॉन्ड किया कि बाकी एयरलाइंस भी Pakistan में करती रही हैं, मगर मैं मेरा कोई ऐसा वास्ता नहीं पड़ा। तो AirSial वो the first time I saw that. तो दोनों मेरी जो सेकंड और थर्ड फ़्लाइट थी उसमें उन्होंने कस्टमर फीडबैक कार्ड मुझे दिए, कमेंट कार्ड। उसके अलावा I in my second flight the cabin crew was star of the show, they were absolutely superb. और all in all my three flights like cabin crew was the highlight. और कैप्टन भी अच्छे थे। जो मेरी सेकंड फ़्लाइट थी उसमें टर्बुलेंस बहुत ज़्यादा थी, तो कैप्टन वाज यानी काफ़ी उन्होंने हमें इन्फॉर्म रखा, which I really like and admire. अपनी दूसरी फ़्लाइट में मैंने पर्टिकुलरली नोटिस किया था कि जो जहाज़ था उसमें बहुत अच्छी खुशबू आ रही थी, और उस वक़्त मैं मिडल सीट में बैठा हुआ था, और जो मेरी तीसरी फ़्लाइट थी उसमें मैं फ्रंट रो में बैठा हुआ था। तो तीसरी फ़्लाइट में मैंने देखा कि air hostesses were spraying air freshener वगैरह, तो definitely I wasn't hallucinating in my second flight. तो ये भी एक स्मॉल टच है। दूसरा मैंने एक और चीज़ नोटिस की थी थर्ड फ़्लाइट में भी, वो यही थी कि आफ्टर एवरी टाइम कोई टॉयलेट यूज़ कर रहा था, लेवेट्री यूज़ कर रहा था, तो उसके बाद they were sanitizing the handles and everything. तो ये जो स्मॉल टचेस हैं they put AirSial an edge above, जो मैंने नोटिस किया है कंपेयर टू अदर एयरलाइंस। तो थर्ड फ़्लाइट जो थी मेरी वो अक्टूबर में थी, और अक्टूबर में भी I saw an improved airline. Product wise कोई ज़्यादा इम्प्रूवमेंट नहीं थी, but business model wise I saw a lot of improvements. तो जो सबसे बड़ा चेंज मैंने देखा वो ये था कि बोर्डिंग पास के पीछे I saw ads of Union Pay. तो this is very smart thinking. ये भी मैंने Pakistan में अभी तक किसी एयरलाइन को नहीं देखा। Correct me if I am wrong, but this is new, तो as as far as I know. तो ये this shows that this is smart thinking, क्योंकि मैंने इंटरनेशनली जो बजट कैरियर्स हैं उनको देखा है, this is a revenue stream, तो I like the fact that they are diversifying their revenue streams. उसके अलावा जहाज़ के अंदर भी एक ब्रोशर था, प्रॉबेबली अ पेड एडवर्टाइजमेंट। ये एक होटल का था जिधर they were offering a fifty percent discount for AirSial passengers. तो और ये मैंने अभी ऑनलाइन चेक भी किया है, जो AirSial की फ़्लाइट के अंदर जो मैंने रेट देखा है that is actually half the price जो आप वैसे बुकिंग डॉट कॉम पे देखते हैं। तो this means that जो AirSial के कस्टमर्स को actually AirSial good value offer कर रहा है, तो that is a good thing I see. तो ये जो रेवेन्यू स्ट्रीम्स डाइवर्सिफाई कर रहा है AirSial, that is a very smart business move and I really like it. इसी साल के अंदर AirSial ने अपनी मोबाइल ऐप भी लॉन्च कर दी है और शुरू में मैंने देखा था उनकी वेबसाइट पे थोड़े पेमेंट गेटवे इश्यूज़ आए थे, ऑनलाइन पेमेंट करना काफ़ी मुश्किल था, तो but that is also fixed now and you can purchase tickets on their website. इसके अलावा AirSial की ऑन टाइम परफॉर्मेंस और रेगुलरिटी भी काफ़ी अच्छी रही है इस साल। It was easier this year क्योंकि इनका सिर्फ डोमेस्टिक नेटवर्क था। अब जब INTERNATIONAL होता है तो देखेंगे कि AirSial कैसा परफॉर्म करती है, but this year they really did very well on that. अब हम थोड़ा सा पिवट करेंगे और ऐसी बातों के बारे में बात करेंगे जो अभी भी AirSial को इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। But before we do that, मैं यहाँ पे मेंशन करना चाह रहा था कि जो मेरी तीनों फ़्लाइटें थीं पिछले साल, उन तीनों में आ, मील सर्व नहीं किया गया था। आ, ये अभी रिसेंटली स्टार्ट हुआ है जहाज़ में खाना सर्व करना, तो I can not review their food for now, but जो मेरे रिलेटिव्स ने AirSial में फ़्लाई किया है रिसेंटली, उनका काफ़ी अच्छा फीडबैक है। बट अगेन क्योंकि मैंने ख़ुद अभी तक ट्राई नहीं किया तो I can not give any definitive verdict on that. तो now let's talk about the things जो अभी भी AirSial को इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। ये मैंने अपने पहले रिव्यू में भी बोला था, ये मैं अब भी बोलूँगा कि AirSial अपने पैसेंजर्स को पर्सनल हैंड सैनिटाइज़र नहीं दे रहा है, तो आपके कुछ कंपेटिटर्स ये कर रहे हैं तो they have an edge over you. मैंने कुछ पिक्चर्स में देखा है कि ये एमेनिटी किट्स AirSial की फ़्लाइट्स में ऑफ़र की जा रही हैं, मगर this is not a regular thing, ये बहुत रेयर है और ये जो मेरी तीनों फ़्लाइटें थीं उसमें ये ऑफ़र नहीं की गई थी। तो आ, मेरी रिक्वेस्ट यही होगी AirSial से कि इसको एक किसी तरह से रेगुलर कर दें, अपने कैबिन प्रोडक्ट को थोड़ा अपलिफ्ट हो जाएगा इससे आपका, and you can get it sponsored by probably something partner like Unilever for example. तो इससे जो आपकी जो कैबिन प्रोडक्ट है वो बहुत ज़्यादा आगे चला जाएगा और अगर कोई स्पॉन्सर आपको मिल जाता है ऑफ कोर्स तो it will not be an added cost to you. तो ये डेफिनेटली जो आपका है ना, ये गैप है जो इम्प्रूव हो सकता है।
ब्रांडिंग AirSial की मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, as you all know from my first review, मगर there are a few gaps there as well. जिस तरह के हैंड वॉश जो आपका है लेवेट्रीज़ में, उसमें आप अपनी ब्रांडिंग नहीं कर रहे, आपने बल्कि काफ़ी बुरा लग रहा है, उसमें आपने अपना स्टिकर फाड़ा हुआ है जो आपने ख़रीदा हुआ है hand wash, doesn't look very nice for the brand. तो इसमें भी आप थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं। इसके अलावा AirSial अपने यंग पैसेंजर्स के लिए, जो छोटे बच्चे फ़्लाइट में होते हैं, उनके लिए कोई टॉयज़ का बंदोबस्त कर सकता है। इससे जो है बच्चों की फ़्लाइट भी मेमोरेबल रहती है, पेरेंट्स भी खुश हो जाते हैं और पेरेंट्स को एक इंसेंटिव मिलता है to fly the airline again. तो मेरे ख़्याल से AirSial के लिए काफ़ी आसान है क्योंकि this airline is backed by Sialkot Chamber of Commerce and Industry, तो I am sure they can spare a few footballs for their passengers as well, if you know what I mean. मैं यहाँ पे अपना AirSial का रिव्यू पॉज करूँगा ताकि मैं कुछ चीज़ें डिस्कस कर सकूँ जो wider Pakistani commercial aviation sector पे अप्लाई करती हैं। तो मैं तीन पॉइंट डिस्कस करूँगा। एक है रिवॉर्ड्स प्रोग्राम, दूसरा है कनेक्शंस और तीसरा है हॉस्पिटैलिटी और हॉलीडेज़। तो मेरा पहला पॉइंट है रिवॉर्ड्स प्रोग्राम या अ लैक there of. ये मैं अपनी पहली वीडियोस में भी मेंशन कर चुका हूँ और मैं ये फिर से मेंशन कर रहा हूँ कि there is a huge market gap in frequent flyer rewards program या loyalty programs in Pakistani aviation market. और जो पाकिस्तानी airline भी ये लॉयल्टी प्रोग्राम को सही तरह से लॉन्च करेगी और उसको इम्प्लीमेंट करेगी, it will reap the benefits of it और इसको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। I am a firm believer of that. तो अगेन मुझे नहीं पता कि क्यों इतना टाइम लग रहा है या क्यों ये पाकिस्तानी मार्केट में अभी तक प्रॉपरली uh, मैंने कोई लॉयल्टी प्रोग्राम नहीं देखा है। PIA और AirBlue दोनों ने अटैम्प्ट्स किए हैं, but they are very like honestly not a very good job. बहुत ही uh, उसके इंसेंटिव्स बहुत ही ख़राब हैं, कोई बिल्कुल भी एडवर्टाइजमेंट नहीं है उसकी। तो जो ये लॉयल्टी प्रोग्राम्स हैं definitely they need a lot of work जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है, और जो सीरीन और AirSial हैं इन दोनों को अपने लॉयल्टी प्रोग्राम्स अभी तक आ, उन्होंने लॉन्च नहीं किए हैं, which I think they should. तो मेरी जो सजेशन वो यही है कि any of the four airlines उनको एमिरेट्स या एमिरेट्स स्काईवर्ड्स या कतर प्रिविलेज क्लब में से किसी पाकिस्तानी हाई अथॉरिटी को उठाना चाहिए और उसको हायर कर लेना चाहिए and just copy paste those amazing frequent flyer programs, and I think it should not be that difficult, और उसको थोड़ा सा लोकलाइज कर लें। तो डेफिनेटली इसमें बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है whichever airline goes and does this first. तो अगर हम international एविएशन ट्रेंड्स को देखें तो ये बहुत क्लियरली ज़ाहिर हो गया है कि जो फ्रीक्वेंट फ्लायर प्रोग्राम्स हैं एयरलाइंस के, ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट बन गए हैं उनके बिज़नेस मॉडल का। जो पैसे कमाने का जो मॉडल था वो डिफरेंट होता जा रहा है aviation sector में, और it's very hard to make profits just by selling tickets. तो इसी वजह से जो यूएस कैरियर्स हैं फॉर एग्जांपल, उनके जो फ्रीक्वेंट फ्लायर प्रोग्राम्स हैं they have been time tested for decades और आजकल उनकी वर्थ बिलियंस ऑफ डॉलर्स में होती है। तो डेफिनेटली ये एक टाइम टेस्टेड चीज़ है। A lot of airlines are doing this successfully. तो डेफिनेटली Pakistan में इसकी खुला मैदान है, अभी तक किसी ने भी इसको इम्प्लीमेंट नहीं किया है। तो डेफिनेटली यहाँ पे एक बहुत बड़ा गैप है, as I am mentioning again and again. तो I hope कि 2022 में हम कोई अच्छा सा फ्रीक्वेंट फ्लायर या लॉयल्टी प्रोग्राम देखेंगे from any of the four carriers. तो मेरा दूसरा पॉइंट है कनेक्शंस, और यहाँ पे मैं AirSial की एग्जांपल दूंगा, but this point applies to all the other airlines as well. तो फॉर एग्जांपल AirSial ने sialkot airport को उस तरह से यूटिलाइज़ नहीं किया जैसे वो कर सकते थे, और Sialkot airport as you know is made and backed by the Sialkot Chamber of Commerce and Industries, और ये वही ग्रुप है जिसने AirSial को भी लॉन्च किया है। I am not really sure but it might be possible कि AirSial के लिए sialkot airport पर टैक्स ब्रेक्स या कोई फ़ी रिडक्शंस हों, जिससे उनकी जो वहाँ की फ़्लाइट्स हैं थोड़ी और भी कॉम्पिटिटिव हो जाएंगी। और what they could do is कि वहाँ से वो फीडर बसेस को लॉन्च कर सकते हैं, और ये बहुत आजकल आसान है क्योंकि चाइनीज़ बसेस जैसे यूटोंग बस है वो बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल और हाई उसमें आती हैं, कॉन्फ़िगरेशन में आती हैं, तो they could also maintain their cabin product like that. तो जिस तरह सियालकोट से आप गुजरांवाला, मंडी बहाउद्दीन, खारियाँ और इस तरह की जो डेस्टिनेशंस हैं वो एक्सेस में आ सकती हैं, और you can pick passengers from these destinations from by bus और उनको आप सियालकोट में फीड कर सकते हैं। तो ये मॉडल जो मैं आपको बता रहा हूँ ये मैंने इतिहाद एयरवेज़ को करते हुए देखा है यूएई में, तो मैं वही मॉडल आपको यहाँ पे बता रहा हूँ जो Pakistan में भी I think is very viable. तो ये मैंने ख़ुद भी एक्सपीरियंस किया हुआ है इतिहाद एयरवेज़ का। वो दुबई से पैसेंजर्स को पिक करते थे बाय बस और वो अबू धाबी में डायरेक्ट उनको एयरपोर्ट पे ड्रॉप करते थे, और दुबई में ही वो जो बस स्टेशन था वहीं पे आप अपना जो लगेज है उसको चेक इन करा देते थे और आपको वहीं पर बोर्डिंग पास भी मिल जाता था। और जब आप एयरपोर्ट में आते थे तो सिर्फ आपको सिक्योरिटी करके फ़ौरन जहाज़ बोर्ड करना होता था। तो इससे उन्होंने जो एमिरेट्स का पैसेंजर है वो कट किया, और अगेन आपने थोड़ा सा डिस्काउंट भी देना होता है इस मामले में। तो I think कि फॉर एग्जांपल AirSial के केस में you can do that. उसके अलावा जो है आप ये जो फीडर कनेक्शंस हैं आपके, ये आप अपने गल्फ़ कैरियर्स को भी बेच सकते हैं, जैसे लाइक एमिरेट्स, इतिहाद या कतर एयरवेज़ को। तो they could land at Sialkot and then you offer them your feeder buses to again Gujranwala वगैरह, ये जो छोटे एक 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 डेढ़ डेढ़ घंटे पे जो डिस्टेंस पे आपके एयरपोर्ट के आता है radius, you can do those bus services as well.
तो अगेन ये आपके जो कैबिन प्रोडक्ट है इसको या आपके नेटवर्क को बहुत ज़्यादा एक्सपेंड कर देगा। और मेरा तीसरा और आखिरी पॉइंट है हॉस्पिटैलिटी या हॉलीडेज़। मेरे ख़्याल में पाकिस्तानी एयरलाइंस को एक अब ट्रैवल एजेंसी भी बन जाना चाहिए। They should start offering tour packages और हॉलीडे पैकेजेस। अब पाकिस्तानी टूरिज़्म इंडस्ट्री उठ रही है, बाहर से इंटरनेशनल टूरिस्ट आ रहे हैं, तो what they should do is ये जो एक तो फीडर बसेस का जो कनेक्शन है उसको भी ऑफ़र करें, और for example they should be an all Pakistan tour. तो इसमें आपका अपने डोमेस्टिक नेटवर्क जो है आपका एयरलाइन का उसको भी यूटिलाइज़ करें। तो आप एक पूरा पैकेज बनाएं, कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, स्कर्दू का जो एयरपोर्ट है वो भी अब खुलने वाला है और काफ़ी उसमें इंटरनेशनल फ़्लाइट्स भी आ रही हैं। तो you could use all of those networks to offer packages. तो इस तरह से आप पार्टनर भी करें three four five star hotels के साथ, तो you could offer these incentives. Pakistan में जो ये टूरिज़्म को फैसिलिटेट करें आप लोग, और again make money in the process as well. तो ये भी कोई मैं कोई अनोखा आइडिया नहीं दे रहा, ये एमिरेट्स और कतर एयरवेज़ ऑलरेडी करते हैं, अपने हॉलीडे पैकेजेस उनके होते हैं। और अगेन अगर आपका ये जो रिवॉर्ड प्रोग्राम होगा तो you can cash those in for your holiday packages as well. अब हम वापस आ जाते हैं AirSial के वन ईयर रिव्यू पे, और now we are gonna talk about their international destinations और एयरक्राफ्ट फ्लीट। तो अगेन जैसे मैंने वीडियो के शुरू में कहा था कि अब क्योंकि AirSial ने एक साल कंप्लीट कर लिया है तो they have unlocked the biggest feature कि अब वो इंटरनेशनल फ्लाई कर सकते हैं। इसके लिए उनको अभी इनके पास तीन जहाज़ हैं, इनको पांच जहाज़ करने होंगे, और दो जहाज़ मेरी ओपिनियन में they should just keep it very simple and basic. और जो उनके पास अभी A three twenty dash two hundred हैं वही इनको दो और ले लेने चाहिए। They should not try to experiment, उनको कोई बड़ा जहाज़ नहीं लेना चाहिए, वाइड बॉडी या कोई और किस्म का जहाज़ ही लेना चाहिए। Just stick to the basics. और इससे ये होगा कि एक तो आप बहुत ज़्यादा पैसे बचाएंगे क्योंकि आपको कोई नया स्टाफ रिक्रूट नहीं करना पड़ेगा, नई ट्रेनिंग नहीं करनी पड़ेगी, और आपका जो मिनिमम कॉस्ट जो है ना काफ़ी मिनिमम हो जाएगी। ये भी again this is the best practice. Easy jet, Ryanair यही करता है, AirBlue भी तकरीबन टू एन एक्सटेंट यही करता है। तो again just stick to the basics, और जिससे अपने आप पांच जहाज़ पूरे करें। जब आप अभी बहुत नए हैं, जस्ट वन ईयर, इससे आपका कैबिन प्रोडक्ट भी कंसिस्टेंट रहेगा, और जो है then after आगे पाँच साल छः साल जब आपको हो जाएंगे then you can start experimenting with your fleet. और I think in post Covid world aviation sector में A three twenty is a good product, single sorry narrow body जहाज़ जो है is the best product I think. तो अगेन This is what I would do in my opinion, what AirSial should do. Just stick to the basics and go for two more A three twenties and don't experiment further. इसके अलावा INTERNATIONAL डेस्टिनेशंस में आई थिंक गल्फ़ कंट्रीज़ सबसे ज़्यादा they make sense, business sense, क्योंकि वहाँ पे हाई ट्रैफिक है और consistently throughout the year आपको ट्रैफिक मिलता है। तो that is a big thing. इसी वजह से AirBlue और सेरीन और PIA they fly to Gulf so much. इसी वजह से आई थिंक AirSial को भी इसी इन्हीं डेस्टिनेशंस पे फ्लाई करना चाहिए। इसके अलावा ये मेरी समझ से बाहर है कि अभी तक कोई पाकिस्तानी लोकल एयरलाइन ना मालदीव्स जाती है, ना नेपाल, ना श्रीलंका और ना टर्की। मुझे समझ नहीं आती है क्यों है। और पाकिस्तानियों के पास सिर्फ एक ऑप्शन है गल्फ़ कैरियर्स। और ये मैंने डेस्टिनेशंस बड़ी इंपॉर्टेंट यानी सोच समझ के मैं डेस्टिनेशंस बता रहा हूँ, क्योंकि ये वो डेस्टिनेशंस हैं जहाँ पे पाकिस्तानियों के लिए वीज़ा रिक्वायरमेंट्स या तो वीज़ा ऑन अराइवल है या बहुत ही ईजी वीज़ा एक्सेस है। ईयर ऑन ईयर हज़ारों पाकिस्तानी टर्की जाते हैं और they have to use Turkish Airlines या गल्फ़ कैरियर्स। तो मेरी समझ से बाहर है कि पाकिस्तानी एयरलाइंस इस मौके का फ़ायदा क्यों नहीं उठाती हैं। इसके अलावा श्रीलंका, नेपाल ये बहुत ही चीप टूरिस्ट डेस्टिनेशंस हैं। तो अगेन कंसिडरिंग आवर डेमोग्राफिक, अगर हम उनको अगेन हॉलीडे पैकेजेस जो मैंने पहले भी मेंशन किया है, अगर आप कोई हनीमून पैकेज ऐसे बनाते हैं for a very attractive price, तो again I think it's going to be successful. तो अगेन श्रीलंका, नेपाल दोनों, uh, नेपाल वीज़ा ऑन अराइवल है, Sri Lanka is e visa, is very easy. तो आई थिंक ये दोनों ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं। इसके अलावा मशहद ईरान और नजफ़ और बगदाद इन इराक़, ये भी आप सीज़न वाइज कर सकते हैं। INTERNATIONAL डेस्टिनेशंस हैं, बहुत ही they make business sense. उसके अलावा जो holiday packages, again you could do Umrah packages as well for that. तो ये आ, कुछ मेरे ख्याल से INTERNATIONAL डेस्टिनेशंस हैं that you could do with A three twenty. So to conclude this video, AirSial वो एयरलाइन है जो एक साल पहले मेरी फैमिली मुझे मना करी थी और डर रही थी कि मैं ना फ्लाई करूं और दुआएं मांग रही थी, और एक साल बाद ये वो एयरलाइन है जो मैं अपनी सारे रिलेटिव्स को रेकमेंड करता हूँ कि वो फ्लाई करें। मैं ख़ुद भी ये प्रेफर करता हूँ और they have no issues in flying this airline. तो एक साल में इतना बड़ा ट्रांजिशन लेना is a huge achievement for this airline. Again, I am not being paid by AirSial to say this. काश मुझे पैसे मिल रहे होते जो इतनी मैंने आज एडवाइस दी है फ्री में। तो अगेन ये मेरी एक जेन्युइन एडवाइस है और आई मैं इसलिए एडवाइस दे रहा हूँ। और ये जो अच्छा कंपटीशन हो रहा है पाकिस्तानी aviation sector में, ये पूरी एविएशन इंडस्ट्री के लिए, Pakistan के लिए बहुत बेहतर है। तो ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। अब यहाँ पे आप आ गए हैं तो ये यहाँ को इसको इधर मेंटेन करना अपने आप को ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब आप इंटरनेशनल डेस्टिनेशंस को इंट्रोड्यूस करेंगे, आपकी फ़्लीट बढ़ेगी तो प्रॉब्लम्स आने का भी ख़दशा है, और अगर आपने इसको सही तरह से मैनेज नहीं किया तो you can go down as well. तो मेरी तो उम्मीदें अच्छी हैं। I hope the best, I wish the best to AirSial for their future in 2022। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ टू सी के और क्या होता है aviation sector में। Pakistan के बहुत सारी नई एयरलाइंस भी आ रही हैं, तो I am really excited for the next year. 2022 में एक्सपेक्टेड है कि और भी नई रीजनल एयरलाइंस आएंगी और उनका बिज़नेस मॉडल मुझे थोड़ा सा डिफरेंट लग रहा है, तो दैट्स आल्सो वेरी एक्साइटिंग। और इंशाल्लाह इस चैनल पे वो सब भी रिव्यू करूँगा। तो if you are not subscribed, if you are not following me on Facebook, please do that, ताकि आप उन चीज़ों को मिस ना करें। इसके अलावा अगर आपको और भी आइडियाज़ हैं जो मैंने यहाँ पे शेयर नहीं किए, आपके पास और आइडियाज़ हैं तो do comment below. अगर आप मेरी किसी बात से डिसएग्री करते हैं तो also you are welcome to comment below and let's have a discussion about this. तो my best wishes to all the four airlines in Pakistan, और जो भी नई एयरलाइंस लॉन्च होंगी अगले साल 2022 मेरे ख्याल से काफ़ी एक्साइटिंग होगा पाकिस्तानी एविएशन इंडस्ट्री के लिए। तो I am really excited for that. तो I want to also wish you all a happy new year, और again make sure you are subscribed and you like this video and share this video, और I will see you in the next one.